Hello students, welcome once again. Students, आज की वीडियो में हम स्टडी कर रहे हैं क्लास टेंथ के सिलेबस से chapter number seven Glimpse of India. इस चैप्टर को थ्री अलग अलग स्टोरीज में डिवाइड किया गया है। इस चैप्टर की first story A Baker from Goa को स्टडी कर रहे हैं। Baker from Goa के राइटर हैं Lucio Rodrigues. This is a pen portrait of a traditional Goan village baker who still has an important place in his society. ये चैप्टर एक पारंपरिक गोवा के गांव के बेकर से रिलेटेड है। बेकर मीन्स जो लोग बेकिंग का काम करते हैं, ब्रेड, केक, पेस्ट्रीज वगैरह बेक करते हैं अवन में। ये चैप्टर, ये कहानी एक पेन पोर्ट्रेट है। पेन पोर्ट्रेट का मतलब लिख कर अपनी बातों को शब्दों में लिखकर गोवा के एक गांव के बेकर्स के बारे में हमने सब कुछ बता दिया, एक ऐसा चित्र बना दिया है कि कोई भी उस चीज़ को पढ़कर आसानी से समझ सकता है कि गोवा के गांव में बेकर्स का क्या रोल है। Who still has an important place in his society, जिनका अपनी सोसाइटी में एक इम्पॉर्टेंट रोल है। तो बेसिकली इस कहानी में आज हम पढ़ने वाले हैं गोवा के गांव से रिलेटेड बेकर्स की लाइफ के बारे में। Our elders are often heard reminiscing nostalgically about those good old Portuguese days. हमारे बड़े लोग अक्सर अपनी यादों में खो जाते हैं अपने पुराने दिनों में जो पुर्तगाली दिन थे। पुर्तगाली में जब अंग्रेजों का जमाना था। The Portuguese and their famous loaves of bread, और वो पुर्तगाली, वो अंग्रेज जो फेमस ब्रेड के लिए, ब्रेड के पीसेस के लिए प्रसिद्ध थे। Those eaters of loaves might have vanished, हालांकि वह ब्रेड खाने वाले लोग अदृश्य हो सकते हैं, वैनिश्ड मतलब अब वो यहाँ नहीं है। But the makers are still there, लेकिन ब्रेड बनाने वाले आज भी यहाँ हैं। ब्रेड का इंडिया में ब्रेड जो इंट्रोड्यूस हुई वो पुर्तगालियों से इंट्रोड्यूस हुई, क्योंकि ये उनके फूड में शामिल था। वो लोग हमारी तरह चपाती नहीं बनाते थे, वो ब्रेड खाया करते थे। We still have among us the mixers, the moulders and those who bake the loaves. आज भी हमारे बीच में हैं मिक्स करने वाले, माउल्ड करने वाले और ब्रेड को बेक करने वाले। Those age old time tested furnaces still exist. आज भी सदियों पुरानी टाइम ने जिन्हें टेस्ट किया है, यानी कि समय के समय पर खरी उतरने वाली भट्टियां आज भी एग्जिस्ट करती हैं। It means बहुत बहुत पुरानी भट्टियां आज भी बनी हुई हैं जहां पर ब्रेड बनाई जाती थी और वो आज भी वैसी की वैसी ही हैं, खराब नहीं हुई हैं।
The fire in the furnaces has not yet been extinguished और आज भी उन फर्नेस की, उन भट्टियों की आग बुझी नहीं है। आज भी उनमें ब्रेड बनाई जा रही है। The thud and jingle of the traditional baker's bamboo heralding his arrival in the morning. Thud and jingle, आवाज़, खन खन की आवाज़, उनके जो बांस थे ट्रेडिशनल बेकर्स के, एक बांस होते थे। ट्रेडिशनल बेकर्स यानी कि जो ब्रेड बनाया करते थे, बेकर्स थे, उनके पास एक बैम्बू होता था और जिससे वो एक अलग प्रकार की आवाज़ करते थे। ये आवाज़ heralding his arrival in the morning, सुबह को उनके आने का संदेश देती थी, खुश कर देती थी लोगों को कि ब्रेड वाला आ गया। Can still be heard in some places, और आज भी ये आवाज़ सुनी जा सकती है। Maybe the father is not alive, हो सकता है कि पिता जिंदा ना हो, but the son still carries on the family profession, लेकिन उसका बेटा आज भी परिवार के उस प्रोफेशन को चलाता है। These bakers are even today known as Peder in Goa. आज भी इन बेकर्स को गोवा में पेडर के नाम से जाना जाता है। गोवा में बेकर्स को पेडर कहते हैं। During our childhood in Goa, the baker used to be our friend, companion and guide. Goa में जब हमारा बचपन बीता, जो ये राइटर हैं ये अपने बारे में बता रहे हैं कि गोवा में जब हमारा बचपन था तो हमारे फ्रेंड हुआ करते थे, कंपेनियन हुआ करते थे, गाइड हुआ करते थे ये bakers. He used to come at least twice a day. दिन में दो बार ये बेकर आते थे। वंस, एक बार, when he set out in the morning, जब सुबह होती थी, ऑन his selling round, सुबह को सभी को ब्रेड की ज़रूरत पड़ती है, तो एक बार तो वो सुबह सुबह अपना ब्रेड बेचने का एक राउंड लगाते थे। एंड then again, और फिर दोबारा, when he return after emptying his huge basket, जब दोबारा वह अपनी खाली बास्केट के साथ उधर से लौटते थे। The jingling thud of the bamboo woke us up from sleep. बांस की खनखन की आवाज़ या जैसी भी आवाज़ थी, जो बांस की जिंगल थड की आवाज़ थी, वो हमें नींद से उठा देती थी। And we ran to meet and greet him, और हम भागते थे बेकर से मिलने के लिए, उनको गुड मॉर्निंग विश करने के लिए, greet him. Why was it so, ऐसा क्यों था? Was it for the love of the loaf, क्या हम ब्रेड से इतना प्यार करते थे? Not at all, बिल्कुल नहीं। The loaves were bought by some Paskins and Bastin. Bread किसी पैस्किन या बास्किन के द्वारा खरीदी जाती थी। The maid servant of the house, घर का जो भी कोई सर्वेंट होता था।
What we long for were those bread bangles. हम क्या चाहते थे, हम क्या लेना चाहते थे, वो थे bread bangles. Which we choose carefully, जिसे हम बहुत ही ध्यान से चुनते थे। Sometime it was sweet bread of special make. कभी कभी उनके पास स्वीट ब्रेड भी होती थी जो स्पेशली बनाई जाती थी। The baker made his musical entry on the scene with a zing zang sound of his specially made bamboo staff. जैसा अभी हमने कई बार पढ़ा है, बैम्बू से वो जिंगल या थर्ड की आवाज होती थी। तो ये जो बेकर्स हैं ये अपनी एक म्यूजिकल एंट्री के साथ सीन में आते थे। जैंग जैंग साउंड होती थी उनके स्पेशली बनाए गए बैम्बू के स्टाफ से। One hand supported the basket, एक हाथ में उनके टोकरी होती थी, बास्केट होती थी, ऑन his head, जो बास्केट उन्होंने हाथ से सपोर्ट करके सर पे रखी होती थी। And the other bang the bamboo on the ground, और दूसरे हाथ में वो बैम्बू होता था जो जमीन पर बैंग करते हुए, उसको जमीन पर मारते हुए उसकी आवाज की जाती थी। He would greet the lady of the house with good morning. वह घर की लेडी से, मालकिन से गुड मॉर्निंग करते थे। And then place his basket on the vertical bamboo, और फिर उस वर्टिकल बैम्बू पर अपनी बास्केट को रख देते थे। The kids would be pushed aside with a mild rebuke. बच्चों को हल्का सा डांट के दूर भगाया जाता था। And the loaves would be delivered to the servant, और ब्रेड डिलीवर कर दी जाती थी सर्वेंट को। But we would not give up, लेकिन ऐसे ही नहीं हम जाने देंगे। We would climb a bench, हम बेंच पर चढ़ जाते थे, और the parapet and peep into the basket, या फिर किसी भी ऊँची जगह पर और बास्केट में झांकते थे। बच्चे अक्सर इसी तरह से बिहेव करते हैं कि अगर वो सामान नहीं दिखा रहे हैं बास्केट में कौन-कौन सी ब्रेड है, तो बच्चे उस बास्केट में हर तरीके से झांकने की कोशिश करते थे। Somehow I can still recall the typical fragrance of those loaves. मैं आज भी, अभी भी रिकॉल कर सकता हूँ, याद कर सकता हूँ वो अलग प्रकार की खुशबू उन ब्रेड्स की, लोव्स की। Loaves of the, loaves for the elders and the bangles for the children. Loaves bread होती थी बड़ों के लिए और बैंगल्स होती थी बच्चों के लिए। Then we did not even care of brush, तब हम ब्रश करने की भी चिंता नहीं करते थे। Then we did not even care to brush our teeth और वॉश आवर माउथ्स प्रॉपरली, ना हम ढंग से मुँह हाथ धोते थे। एंड वाई शुड वी, और क्यों धोएँ? We would take the trouble of plucking the mango leaf for the toothbrush. हम आम की पत्तियों से या आम की टहनी से भी टूथब्रश बनाकर ब्रश कर लेते थे। And why was it necessary at all? और ऐसा क्यों ज़रूरी था? The tiger never brushed his teeth. एक शेर कभी भी अपने दांत साफ नहीं करता है। Hot tea could wash and clean up everything so nicely after all. आखिरकार गरम चाय वॉश कर देगी, साफ कर देगी सारे दांतों को आराम से। Marriages marriage gifts are meaningless without the sweet bread known as the bol. Marriage के जो उपहार थे वो मीनिंगलेस हो जाते थे अगर उसमें ब्रेड, जिसे कहा जाता था बोल नाम की एक ब्रेड थी, उसके बिना तो मैरिज के गिफ्ट मीनिंगलेस थे, बेकार थे, उनका कोई मतलब नहीं था अगर मैरिज के गिफ्ट में बॉल नाम की ब्रेड नहीं दी गई तो। Just as a party or a feast loses its charm without bread. और इसी तरीके से कोई भी पार्टी हो, कोई भी दावत हो, वो अपना चार्म, अपनी सुंदरता, अपना क्रेज खो देती थी without bread. Not enough can be said to show how important a baker can be for a village. और इतना ही नहीं, एक गाँव में बेकर कितना इम्पोर्टेंट था ये जानना बहुत ज़रूरी है। The lady of the house must prepare sandwiches. घर की लेडी को, मालकिन को सैंडविचेस तैयार करने होते थे on the occasion of her daughter's engagement, जब उसकी बेटी की एंगेजमेंट का अवसर होता था। Cakes and bolinhas are a must for Christmas as well as other festival. Cakes और बोलिनहाज बहुत ज़रूरी होते थे क्रिसमस फेस्टिवल पर। Thus the presence of the baker's furnace in the village is absolutely essential. इसीलिए बेकर की भट्टी होना उस गाँव में बहुत बहुत ज़्यादा आवश्यक था, क्योंकि उनके बिना तो किसी भी त्योहार में मज़ा नहीं आएगा जब तक ब्रेड नहीं होगी, बोलिनहाज नाम की ब्रेड नहीं होगी, केक नहीं होंगे। The baker और bread seller of those days, उन दिनों के जो ब्रेड बेचने वाले बेकर थे, हैड अ पिक्यूलियर ड्रेस, उनकी एक अलग प्रकार की ड्रेस भी होती थी, नोन एज द कबाए, और वो ड्रेस जानी जाती थी कबाए नाम से, K A B A I. It was a single piece long frock. ये एक प्रकार का सिंगल पीस में बना हुआ लंबा फ्रॉक होता था, reaching down to the knees, जो घुटनों तक जाता था। इट इन आवर चाइल्डहुड, हमारे बचपन में, we saw bakers wearing a shirt. हमने बेकर्स को एक शर्ट पहने देखा है and a trouser, pant shirt में हमने देखा है बेकर्स को, लेकिन उससे पहले उनकी यूनिफॉर्म इस तरह से होती थी, एक लंबा सा फ्रॉक घुटनों तक का, which were shorter than full length ones and long than half pant. और ये जो ट्राउजर होते थे जो आजकल पहनते हैं बेकर, शर्ट एंड ट्राउजर, ये ट्राउज़र भी ना तो पूरी तरह पैंट की तरह होते हैं, ना ही शॉर्ट की तरह। ये लंबे होते हैं एक हाफ़ पैंट से। हाफ़ पैंट से ज़्यादा लंबे होते हैं और फुल पैंट से थोड़ा सा कम, जैसे कि आजकल हम लोग कैपरी टाइप पहनते हैं। इवन टुडे, आज भी, anyone who wears a half pant, अगर कोई भी हाफ़ पैंट पहनता है, which reaches just below the knees, जो नीज से, घुटनों से थोड़ा सा नीचे तक जाती है, इनवाइट्स द कमेंट, तो उसको कमेंट सुनने को मिलता है that he is dressed like a peddler, कि उसने एक बेकर के जैसी ड्रेस पहनी है। The baker usually collected his bills at the end of the month. Baker अक्सर अपने जो पेमेंट होती थी, बिल्स होते थे, उनको मंथ के एंड में कलेक्ट करते थे। Month monthly accounts used to be recorded on some wall in pencil. और मंथली जो भी खर्चा होता था, जो भी ब्रेड की खरीदारी है, वो मंथली अकाउंट बनाया जाता था, रिकॉर्ड किया जाता था किसी दीवार पर पेंसिल से। Baking was indeed a profitable profession in the old days. Baking करना एक बहुत ही प्रॉफिट करने वाला प्रोफेशन था पुराने समय में। The baker and his family never starve. और बेकर और उसके परिवार को कभी भी स्टार्व, भूखे नहीं मरना पड़ता था। He, his family and his servants always looked happy and prosperous. वो लोग हमेशा हैप्पी दिखाई देते थे, उनसे रिलेटेड सभी लोग, चाहे एक बेकर हो, उसका परिवार हो या उसके सर्वेंट हो, हमेशा हैप्पी और प्रॉस्परस नजर आते थे। Their plump physique was an open testimony to this. और उनकी जो गुदगुदी फिजिक है, मोटे ताजे जो होते थे, हेल्दी फैटी होते थे सभी बेकर्स, तो वो एक खुले रूप से बताती है कि वो भूखे नहीं मर रहे हैं, उनके पास बहुत कुछ है। Even today any person with a jackfruit like physical appearance is easily compared to a baker. यहाँ तक कि आज भी अगर कोई व्यक्ति जैकफ्रूट की तरह, जैकफ्रूट का मतलब कटहल, जो कटहल मोटा ताजा होता है, जैकफ्रूट की तरह अगर किसी का शारीरिक बनावट है तो उसे इजीली, आसानी से कंपेयर किया जाता है एक बेकर से। तो गोवा के गाँव में बेकर्स की क्या इमेज है, क्या उनका बिजनेस था, क्या उनकी ड्रेस थी और आज वो कैसे हैं, ये सब हमने इस लेसन के द्वारा समझा है। आई होप स्टूडेंट्स आपको ये लेसन इजी वे में हिंदी में समझ में आया होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं जल्दी ही इस चैप्टर के सेकेंड स्टोरी के साथ। Thank you so much.